बात करें SBI की जो देख सकते हो कि यहां पर 584 के लेवल का आसपास ट्रेड कर रहा है 600 का काफे बड़ा resistance है पार नहीं कर पार है काफे महीनों से यहां पर तो देख लेते क्या estimates रहते हैं कैसे result आने वाले हैं इसके तो उसके बारे में बात करने वाले हैं तो बात करें इसके जो प्रीवीव निकाला है यहां पर तो देख सकते हैं इसवार जो net interest income होगी वा 40,097 क्रोड रह सकती है जो year और यह बिसे बात काफी अच्छे लेखने को मिल रहे है 28.5% से बड़ा थे जो बहुत अच्छे होते हैं यहां पर और quarter और बिसे बात करें तो 0.7% से घट के आ सकते हैं तो बिलकुल वी अच्छी चीज नहीं है यहां पर net profit के बात करें तो वो रह सकते है 13,520 क्रोड जो year और यह बिसे बात बहुत अच्छे आपको देखने को मिलेगे तो वहां से देख सकते हो काफे बड़ी गिरावट है जो बिलकुल वी अच्छी चीज नहीं है यहां पर तो quarter on quarter basis पे 10.4% से आपको गिरावट देखने को मिलेगी तो आपको net profit से compare करो तो आपको यहां पर यही समझ में आ रहा है कि quarter on quarter basis पे जो प्रविजनिंग हो सकता है थोड़ी बढ़के देखने को मिले बंजन मेंग में आपको यही देखने को मिला था कि वहाँ पे प्रविजनिंग बड़ी थी तो यहां पर यहां पर आपको वही देखने को मिल सकता है यहां पर आपको थोड़ी बड़ी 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 पर देखने को मिल जाए अगर नहीं बढ़ती है तो यहां पर नंब ये चैनल को सब्स्वाइब परना बिल्कुल न पूलें